हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। दोस्तों, आज का जो वीडियो है बहुत ही सीरियसली है, आप इसे मजाक में मत लेना। मैं आपको आपके डिवाइस की पांच ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जो कि आपकी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, ठीक है। तो आपने मेरा वीडियो यहाँ पे पूरा ध्यान से देखना है, बहुत ही अमेजिंग होने वाला है आज का वीडियो। और दोस्तों, मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ आप मेरे वीडियो नहीं देख रहे हैं, बहुत ही कम लोग देख रहे हैं। तो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ फिर भी आप मेरी वीडियोस नहीं देख रहे हैं, लेकिन मैं ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा, मैं वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा, अगर आप चाहे देखें या ना देखें, बट मैं अपना काम नहीं छोड़ने वाला। तो आप भी प्लीज़ मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए, मेरे चैनल की वीडियो देखते रहिए। मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन ट्रिक्स जो है लेते आ, लेके आता रहूँगा। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, आप, आप चाहते हैं किसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँ, वो भी आप कमेंट कर सकते हैं नीचे कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए, तो मैं वो भी कर लूँगा। तो आते हैं अब हमारी मोबाइल की स्क्रीन पे। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, कौन सी है वो सेटिंग आप अपने ध्यान से देखना है मेरा वीडियो, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वीडियो, तो स्किप मत करना, ठीक है। तो सबसे पहले हमारी सेटिंग यहाँ पे ओपन करते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। आपने जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन में, यहाँ पे चले गए। अब आपने यहाँ पे ध्यान से देखना है, आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देता है बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी, आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर दिया, फिर आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपने अदर सिक्योरिटी सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है, चले गए। उसके बाद अब आपने यहाँ पे ध्यान से देखना, ठीक है। आपको एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है डिवाइस एडमिन ऐप्स, तो आपने इसे ओपन करना है। यहाँ पे आएगा, मेरा आ रहा है फाइंड my device, ठीक है। इस यहाँ पे एडमिन मेरा ऑन है, डिवाइस ऐप ये ऑन है एडमिन, मतलब कि ये एक सिक्योर ऐप है, ये मेरे सैमसंग डिवाइस का ही फीचर है, मेरे सैमसंग डिवाइस का ही ऐप है और ये ऑन है। इसे मैंने एडमिन यहाँ पे बनाया हुआ है। एडमिन मतलब कि आपके पूरे डिवाइस पर ये कंट्रोल करके रखा हुआ है, पूरे डिवाइस पे आपका प्रोटेक्ट करके इसने रखा हुआ है। तो फॉर एग्जांपल आपकी कोई और एप्लीकेशन यहाँ पे आती है, अगर सैमसंग की कोई एप्लीकेशन आती है जो बिल्कुल सिक्योर है, आपको लगता है कि ये हैकिंग वगैरह के रिलेटेड नहीं है, तो आप उसे एडमिन बना सकते हैं। या फिर अगर आपने कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखी हुई है तो वहाँ पर आपका वो एडमिन बन के बैठा हुआ है, वहाँ पर आप ये चीज़ ऑन है यहाँ से, तो आपने उसे बाय डिफ़ॉल्ट हटा के उसे ऑफ कर देना है, उसको ऑन नहीं रखना है। इससे क्या होगा, आपके डाटा जो है आपके डिवाइस से चोरी हो सकता है, आपका डिवाइस हैक हो सकता है। हाँ जी, आप समझिए इस ट्रिक को आपने ऑन रखना है तब रखना है जब आपके डिवाइस में आपकी सैमसंग की ऑफिशियल ऐप यहाँ पे ऑन रहेगी, वरना कोई और थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यहाँ पे आपके आपने एडमिन बना के रखा हुआ है ना, तो उसको रिमूव कर दीजिए, वरना आपके डाटा भी यहाँ पे चोरी हो सकता है या फिर आपका डिवाइस हैक भी हो सकता है, ठीक है। बहुत ही समझने वाली ट्रिक है, आप समझ गए ना तो समझ गए तो इसके बारे में कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो के बारे, नेक्स्ट ट्रिक के बारे में बात करते हैं। तो वो ट्रिक कौन सी है, तो आपने आना है से बैक, ठीक है, बैक आ गए। जो नेक्स्ट ट्रिक है ना बहुत ही कमाल की है। अब यहाँ पे देखना क्या है, तो अब जो आपकी नेक्स्ट सेटिंग है ना वो बहुत ही कमाल की और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो वो आपको कहाँ पे मिलेगी, उसके लिए जाना होगा आपको कनेक्शन वाले ऑप्शन पे, ठीक है। चले गए कनेक्शन वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपने जाना डाटा यूजेस पे। तो मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियो बनाया था, लेकिन बहुत सारे कमेंट आए थे कि जो billing cycle and data warning है इसके बारे में बताइए और मोबाइल डाटा ओनली ऐप्स के बारे में बताइए, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे सभी बताऊँगा। तो यहाँ पे आपको सिम वन मिल जाती है देखने को, ठीक है, सिम टू मिल जाती है, ठीक है। तो आप इंटरनेट कौन सी सिम में यूज़ करते हैं पहले तो वो बताइए। तो मैं तो सिम वन पे करता हूँ इंटरनेट यूज़, तो मैं सिम वन पे ही करूँगा, तो मैं सिम टू में नहीं जाऊँगा। सेम सेटिंग ये है, फिर वही सेम सेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिम वन की बात करूँगा तो सिम वन में सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा मोबाइल डाटा तो हमारा ऑन है, ठीक है, उस, ठीक है। उसके बाद आता है मोबाइल डाटा ओनली ऐप्स, मतलब कि आप समझे नहीं, इसको मैं बंद करता हूँ पहले। तो आप पढ़िए, set app apps to always use mobile data even when your phone is connected to WiFi. समझ गए, मतलब कि यहाँ पे आप उन ऐप्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जब आप वाईफाई से जो है अगर आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, आप किसी से हॉटस्पॉट लिया हुआ है या फिर कोई वाईफाई यूज़ कर रहे हैं अपने डिवाइस में, ठीक है, तो आप क्या कर रहे हैं कि उसमें इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं वाईफाई के थ्रू। तो यहाँ पे कुछ ऐप्स आप सिलेक्ट कर लेंगे जो कि वो आपके वाईफाई का डाटा यूज़ नहीं करेगा, वो आपकी सिम का इंटरनेट का डाटा यहाँ पे यूज़ करेगा, ठीक है। वो आपके वाईफाई से नहीं रहेगा, कनेक्टेड नहीं रहेगा, वो आपकी नेटवर्क का जो इंटरनेट है ना उससे कनेक्ट रहेगा। तो इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे नो ऐप्स है तो सिलेक्ट कर लेनी है ऐप्स। तो आप चाहते हैं कि आप जो एप्लीकेशन यहाँ पे कनेक्ट रखना चाहते हैं तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कोई भी नहीं करूँगा, तो आप कोई भी ऐप से सिलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो आपकी सबसे प्रिय ऐप है, जैसे कि व्हाट्सएप हो गया आपका, कुछ भी मैसेज वगैरह आते हैं, ज़रूरी मैसेज आते हैं, कुछ भी आता है, तो आप उस ऐप को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। तो वो आपके इंटरनेट के साथ कनेक्ट रहेगा जब आप वाईफाई भी यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है, आपके नेटवर्क के साथ भी कनेक्ट रहेगा, समझ गए ना। तो उसके बाद मैं बात करूंगा billing circle, sorry billing cycle and data warning के ऊपर। तो ये बहुत ही कमाल की सेटिंग है, तो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है। तो इसका बेसिकली काम क्या है, ठीक है। तो हम स्टार्ट बिलिंग साइकिल ऑन, चलिए इसको ओपन करते हैं। तो on this date, on this date each month, ठीक है, सेट कर दिया मैंने एक, ठीक है, सेट हो गया, मतलब कि एक तारीख से, ठीक है। फिर आता है सेट डाटा लिमिट, चलिए हम यहाँ ऑन करते हैं डाटा लिमिट, ये बहुत ही कमाल की है। तो यहाँ पे आप डाटा लिमिट सेट कर सकते हैं डेली यूज़ करने का। तो आप क्या चाहते हैं, आप एक जी बी रखें, मतलब कि एक जी बी के बाद आपको वार्निंग आ जाएगी कि आपने एक जी बी यूज़ कर लिया है, आप इंटरनेट बंद कर दीजिए, ठीक है।
तो ये ऑप्शन यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि अगर आप एक जी बी नेट यूज़ कर लेंगे उसके बाद आपका इंटरनेट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, तो आप डाटा यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे लिमिट सेट कर सकते हैं, जितनी भी आपने सेट करनी है, जी बी में करनी है, एम बी में करनी है, आपको ऑप्शन यहाँ पे देगा, एम बी में करनी है, जी बी में करनी है, ठीक है। आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। मैंने वन टी बी में कर दी। मतलब कि आप इससे आपको ये फ़ायदा रहेगा, एक तो आप इंटरनेट यूज़ करते रहेंगे करते रहेंगे तो आपको वार्निंग मिल जाएगी, आपका नेट बंद हो जाएगा और आप, आप जो है एक जी बी से ऊपर यूज़ नहीं कर पाएंगे और आप फ़ोन को रख देंगे। या फिर दूसरा फ़ायदा ये होगा आपको, जब आप क्या करते हैं ना, किसी को साथ अपना हॉटस्पॉट शेयर करते हैं, अपना इंटरनेट शेयर करते हैं, तो अगला बंदा जो है वो फिल्म डाउनलोड करने लग पड़ता है, यूट्यूब में वीडियोस देखने लग पड़ता है और वो नहीं देखता कि अगले बंदे का डाटा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप यहाँ पे डाटा लिमिट सेट कर देंगे। मान लो मान लो कि आप किसी को हॉटस्पॉट दे रहे हैं तो ज़्यादा ज़्यादा आप सौ एम बी कर देंगे कि भाई तू कर ले यूज़, ठीक है। वो बंदा यूज़ करेगा, उसके बाद उसका हॉटस्पॉट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, सॉरी उसका इंटरनेट, तुम्हारा इंटरनेट बंद हो गया तो उसका भी इंटरनेट वहाँ पे बंद हो जाएगा, ठीक है। इसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं इस सेटिंग से, ठीक है, है ना। फिर सेट डाटा वार्निंग वाला ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि आपको वार्निंग ही आएगी, आपका इंटरनेट बंद नहीं होगा, ठीक है। मतलब कि आपने दो जी बी डेली यूज़ कर लिया तो आपको वार्निंग आएगी, भाई साहब आपका आपने दो जी बी यूज़ कर लिया है लेकिन आपको आपका इंटरनेट चलता रहे, कंटिन्यूसली चलता रहेगा, बट बस आपको वार्निंग यहाँ पे देखने को मिलेगी। और ये जो है सेट, सेट डाटा लिमिट, ये आपका इंटरनेट ही बंद कर देगा, ठीक है। ये बहुत ही कमाल की सेटिंग है, आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट सेटिंग के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट सेटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएंगी, तो वो कौन सी है, चलिए इसको मैं बंद कर देता हूँ। जो नेक्स्ट सेटिंग है ना, तो उसको मैं यहाँ पे ऑन करता हूँ। चलिए देखिए ध्यान से, उसके लिए जाना होगा आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में, ठीक है। चले गए, फिर जाना है अपने अदर सिक्योरिटी सेटिंग्स पे, फिर नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपको यहाँ पे पिन विंडो का ऑप्शन मिलता है। तो बंदे तो सभी यूज़ करते हैं लेकिन सही ढंग से यूज़ नहीं करते, आपको इसकी सही ढंग से जानकारी नहीं है, ठीक है। तो मैं बताता हूँ पिन विंडो का बेसिकली काम क्या है, पूरा एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। चलिए मैं इसे यहाँ से ऑन करते हैं, फिर यहाँ पे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है ask for pattern before up pinning, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे फ़िलहाल बंद रखता हूँ। अब यहाँ पे मैं कोई एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल आप बच्चे को फ़ोन दिया हुआ है, ठीक है, आपने बच्चे को, किसी बच्चे को फ़ोन दिया हुआ है, ठीक है। तो आप उसको एक यूट्यूब ओपन करके दे देंगे या फिर कोई ऐप्स ओपन करके दे देंगे। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, ठीक है, क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पिन this app. चलिए दिख रहा है ना, तो मैं इसको यहाँ पे बंद करता हूँ। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा अब मैं यहाँ पे फिर से क्लिक करूँगा तो मेरे को फिर से यहाँ पे पिन this app का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे डिवाइस हैं उनमें नहीं दिखाई देता है, तो मेरे डिवाइस में फिर भी दिखाई दे रहा है, ऑफ करने के बाद भी दिखाई दे रहा है। लेकिन कुछ डिवाइस ऐसे हैं उसमें ऐसे हैं जिनमें दिखाई नहीं देता है, तभी मैंने ये ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखा दिया। अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो आपने ये सेटिंग यहाँ पे ऑन कर लेनी है पिन विंडो वाली, ठीक है। तब आपको ये ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा पिन this app. तो चलिए इसको हम पिन करते हैं। पहले इसको मैं ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। मैं इसको यहाँ से ऑन कर लेता हूँ, फिर चलिए इसको मैं पिन करता हूँ। पिन होगी, ठीक है, ओके। अब मतलब मैं बैक नहीं आ पाऊँगा, होम स्क्रीन में नहीं आ पाऊँगा, मतलब कि कुछ भी नहीं, कोई भी की मेरी यहाँ पे वर्क नहीं करेगी। मैं बस वही ऐप ओपन करके बैठ जाऊँगा जो मुझे दी गई है। तो ये कब अप्लाई होती है, जब आप अपना फ़ोन बच्चे को देते हैं। तो बच्चा क्या करता है, ऐसे घोसते घोसते ऐसे चलाते चलाते, मतलब वो डिवाइस यूज़ कर रहा है बार बार, वो मतलब बैक आ जाता है, ठीक है। फिर वो किसी को कॉल कर देते हैं, गलती से उससे कॉल हो जाती है या फिर कुछ गलती से कुछ भी हो सकता है अपने डिवाइस में। तो आप बच्चे को फ़ोन दे देंगे ओपन करके, वो ऐसे ही करता रहेगा, उसी ऐप में घूमता रहेगा, उससे बाहर नहीं आ पाएगा और उससे आपका डिवाइस भी सेफ रहेगा, आप मज़े से कुछ भी काम यहाँ पे कर सकते हैं। तो इसको आपने डिसेबल कैसे करना है, फिर आपने यहाँ पे दोनों को एक साथ प्रेस करना है, स्क्रीन अनपिन्ड, मतलब कि ये डिसेबल हो गया, ठीक है। तो एक और सेटिंग है यहाँ पे, मतलब कि फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, मतलब कि आपने किसी को अपना फ़ोन दिया है और उसको पिन विंडो के बारे में मालूम है, तो आप उसको क्या करेंगे, आप मोर एग्जांपल मैं उसे ये वाला ऐप्स दे रहा हूँ, ठीक है, ये वाला ऐप्स दूंगा और उसे पिन कर दूंगा, वो उसे यहाँ से डबल क्लिक करके तो अनपिन कर लेगा, ठीक है, उसको पता है वो कर लेगा। लेकिन जब आप इस ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर देंगे, ठीक है, कर दिया। अब जब आप उसे पिन करके देंगे यहाँ से, तो उसको तो पता है आप पिन this app, ठीक है, उसको तो पता है कि वो इसको अनपिन कैसे करेगा, ठीक है, उसको सब मालूम है, ठीक है, वो बैक करेगा, उसे बैक नहीं होगा। फिर वो क्या करेगा, वो चलाकी से वो इन दोनों कीज़ पे क्लिक कर देगा, ठीक है, एक साथ क्लिक करेगा, क्योंकि उसको पता है जैसे ही करेगा आपका डिवाइस लॉक हो जाएगा। फिर तो उसको पैटर्न तो पता नहीं है, ठीक है, उसको पैटर्न पता नहीं है, वो आपका डिवाइस ओपन नहीं कर पाएगा, ठीक है, क्योंकि वो स्मार्ट है तो आप उससे ज़्यादा स्मार्ट बनिए ये ट्रिक लगा के, ठीक है, समझ गए ना। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये ट्रिक भी समझ में आ गई। अब हम जो है नेक्स्ट एंड लास्ट सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। कुल मिला के जो है आपको जो लास्ट सेटिंग है वो समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल मैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि आपका डिवाइस में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, आपकी डिवाइस की कोई सेटिंग आपसे गुम हो गई है या फिर गलती से ऑन हो गई है और वो सेटिंग आपको दोबारा देखने को नहीं मिल रही है, और आपके ऊपर पंगा पड़ जाता है कि आप सोचते हैं कि अब हमें जो है अपना डिवाइस हार्ड रिसेट करना होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सेटिंग बताऊंगा एक, जिससे जो है आप अपने डिवाइस को हार्ड रिसेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब कि जब आप हार्ड रिसेट करते हैं ना तो आपके डिवाइस का सारा डाटा यहाँ पे वॉश हो जाता है, डिलीट हो जाता है, ठीक है। तो मेरे पास मेरे फ्रेंड्स भी आते हैं कई बार कि मेरे मेरे डिवाइस में ये प्रॉब्लम आ रहा है, ये प्रॉब्लम आ रहा है, हमारे डिवाइस को कुछ ठीक कीजिए, फिर हार्ड रिसेट कर दीजिए, फैक्ट्री रिसेट कर कर दीजिए, मतलब कि सब कुछ डिलीट कर दीजिए, तो उससे आपका डाटा डिलीट हो सकता है। तो मैं आपको यहाँ पे ट्रिक बताऊंगा, आपको हार्ड रिसेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका डिवाइस भी फास्ट हो जाएगा और आपकी सेटिंग्स भी पहले की तरह हो जाएंगी, ठीक है, नॉर्मल्स। तो क्या करना है, तो चलिए आते हैं फिर से सेटिंग वाले ऑप्शन में। चले गए सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपने जाना है यहाँ पे, आपको एक ऑप्शन फाइंड आउट करना है जनरल मैनेजमेंट का, ठीक है, चले गए। फिर इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है रीसेट का, तो ये आपका ऑप्शन आ गया फैक्ट्री डाटा रीसेट, मतलब कि आपका डाटा सारा डिलीट हो जाएगा। Reset your phone its factory default setting, this will erase all data, यहाँ पे लिखा हुआ ना, including files and downloaded apps, सब कुछ जो भी आपने फाइल में डाटा रखा हुआ है सब कुछ यहाँ पे इरेज हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके डिवाइस में सेटिंग की प्रॉब्लम आ रही है, फॉर एग्जांपल आपके डिवाइस में ऐसी सेटिंग हो चुकी है इतनी सारी कि आपका डिवाइस गड़बड़ हो गया है, मतलब गड़बड़ा गया है, या फिर आपके डिवाइस में नेटवर्क की सेटिंग आ चुकी ख़राब हो चुकी है, जैसे कि reset network setting, reset setting, reset accessibility setting. For example आपके डिवाइस में एसेसिबिलिटी की सेटिंग यहाँ पे सब कुछ गड़बड़ हो गई, तो यहाँ से आप रिसेट कर सकते हैं। अगर आपके डिवाइस में जितनी भी फ़ोन की सेटिंग्स है वो गड़बड़ हो चुकी है, तो यहाँ से रीसेट सेटिंग कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, मज़े से आप कोड डालेंगे और हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आप किसी को फ़ोन बेच रहे हैं तब तो आप फैक्ट्री डाटा रिसेट यहाँ से कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपका आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।